सबसे पहले हम यहां करेंगे यहां पर हम ले रहे हैं यह वाला ऐडी काड बनाने की चुशिश करते हैं तो यह वर्टिकल में है तो यहां पे क्लिक करके इसकी बिड़ को रखेंगे 2.2 3.6, 300 की रेजलіशन गते हैं कर देंगे इसको के उंढलोग करेंगे यहां से चैसे डिज़ाइं कर देंगे फिर उसके बाद क्लिक करकें कर देंगे अच्छान् ग्दयांट करेंगे यहां से इस तरह से बढ़ा कर ड़े एक उपो क्लिक वब इसको इस तरह है और बढ़ालेingen प्लिक करेंगे यासे अपलाएगा ५ी उस्के बाद क्या करेंगे यहां से इसको फूरा सा एक sürख से कम पढ़ पढ़ था इसको इसको फूरा करते को आप इसको क्लिक कर देगी लेंगे कुछ हैं ँख दूरिबिडव एक्टिवेट करने के पाद लेज्ड करने के बाद लेज्ट पर यह मार पास आक है ठीक है और इकर shaken पनारा थे तो यहां से तटिल कि यह हैं लया ड़ेट खेर आइंगे यहां पे यह सरकील अब रेंगे यहां से डिजाइन करने है जाल टेव यहां पे राने कि रिखना है तो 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 उसके इस तरह सेय। दिखा देगे उसके बाद हमने क्या करना है इसके बाद हमने यहां पर रखके इसका साइश का बड़ा कर लेरा है आप शहित था डिकले अब दिकली बाद के effe इस तरह से मामला ते पाएगा तो इसके लिए हमें करना ये है simply के देखें थोड़ा साथ को नीचे लिए आपे अपर थोड़ा स्पेस चाहिए होगा अपर इतना स्पेस चाहिए रहेगा ठीक है तो design निकालने का तरीका ये है कि आप पहले क्या करेंगे इसकी layer को यहां पर right button बढ़ा के रेस्टराइज करेंगे फिर circle तो भी right button बढ़ा के रेस्टराइज करेंगे फिर यह वाला tool ले ले जिसका नाम है polygon and lesser tool और यह tool लेके आपने करना ये है जैसे इस वाली layer पर click करके और यहां से इसको एक page निकालना है हमें यह अपने age ले लिया इसका ठीक है click किया और यह ले जाके हमने उपर इसके साथ इसको डबल क्लिक करके हमने आप स्लेट कर दिया इसको यहां से इस साइडे से निकलाई है दूसरी साइड हमें कैसे निकालनी इसकी कि यहां से लेना इसका एक यह वाला एज लेना असान रहेगा यह हम यहां से लेना इसके कि कि अपने इस तरह से अच्छा यह यहां से अपने डिलीट कर दिया की ला किया अपने अपने यहां पे यहां हम कि यह यहां पे ही यहां पे यहां पे गए हम कि धिक और यह यह देखें यह आपका सर्कूरेव रिश्य है भीला है अ प्पर क्रेंगे यह डाइँ से खेयर। यहां से खेंगे हैं। ठीक है और इसके उपपर कर दे पैस्ट लेयर स्टाइब तो यह बैसिक शेफ इसका यहां से निकल आया अच्छा अब उसके बाद क्या करेंगे अब फॉर्टू के से लगाएंगे स्कर्दन ऑन करेंगे की लेगे उनने कुपीटर से चंटमर्ट्वन क्लिक करते हैं सब्सक्राइब नगा रही है और यहां पर क्लिक करके इक इमेज ले लेता है जो हमें अच्छा इन लगा पूस्ट्यू पी है यह लगा लेता पंच्रोल ए करेंगे चंच्रोल करेंगे यहां आखे चंच्रोल वी जरेंगे फिर इमेज को शेप के उपड़ जाएंगे देखेंगे कौन सा इससा इसका सरक्लिक सेट बैठ रहा है तो यहां से इमेज में क्लिक करके यहां से क्लिक करेंगे रइट बन नवा यहां से क्लिक करके यह बन नवाकर कियो कृट ऊंच करेंगे एगा कयाँ फिक्स ही धना सी थे क्लिक आजाए थे कर यह देख्र किलिपक मास बैफ पर रखेंगे इमेज को उसके आगे रख़ो पर लाहे है है कि ये काम होगा सके अब आते ही कि ऐसा है बाट इसे इसे बनेगा सपोस्व मेड़ने अब कर देखने को चाहिए है है कि उसको पोतिफ एक जीयों तो其實ोसे और एलक का चाहलों ना इस तरह से आगे, हम इस शहला लिखावा Ctrl T करके इसके फुड़ा बड़ा करना है, फुड़ा इस तरह से बड़ा क्ये जा सकता है, उसके नीचे एक शैप बनाना है हो, अब यह गोल कैसे बनेगा, पहले शैप लेना है, राउंडट बाला, इसकी जो रेडियस से इसको 50 पर र बेख ले, अब बना के आपने इस पर कलर दे रहा है, यही ब्लू वाला, इस टॉक पतम कर दिया हमने, तो इसको भी इसके साथ, आरो की, इसके साथ इसके साथ इसके उखना है, अब पर अगर के, ठीक है, उस पर लिखता है, ग्रैफिक डिजाइनर, जो भी इसका है, इसके फोर्ट को नॉर्मल में करके लिखेंगे, अब यह दोनों लेयर्स को बनी है, हमारी, अब यहां पर नीचे, हमारे पास डिफरेंट आप्शन्स है, यह वाला डिजाइन बनाना है, अच्छा थोड़ा सा देख लेते, यह वाला डिजाइन कैसे बनेगा, यह जो डिजाइन को हैं, ठीक है, यह दिजाइन सिंपल है, बस उसको थोड़ा समझने की कोशेश नहीं, आपने ही बन जाएंगे, यह हमने इसको एक ग्रूप में डाल दिया, इतेल्स को, ठीक है, और नीचे वाले डिजाइन को एक ग्रूप में डालना है, हमें, इनको स्लेट कर दिया हमें, अब इसके उपर वाला जो डिजाइन है, जो इसके उपर बन रहा है, इसको हम क्या करेंगे, ऐसे एक शैप लेना है, इस सरह से पट्टियों में उसको बनाना है, तो पट्टी का साइज रख लेंदे कि इसको बड़ा रखना है, फिर क्या करना है, इस पर क्लिक करके इसमें कलर फड़ देना है, जैसे मैंने सिखाया था आपको कि इसको आप कनवर्ट करेंगे, ताकि इसमें ग्रेडियंट दे सके जो डिक करेंके सके उपड़ कंट्रोल के साथ इस इसको राइट बेंगे र्डिटन के साथ स्कोड राइस कर देंगे जो अपर यहां से बलांडिंग और जाकर यहां पे क्लिक करके यहां से क्लिक करें और इसको यहां पर क्लिक करके यहां से कलर ले ले यह वाला कलर ले ले और इसको ओके कर दें तो यह लाइट टू डार को रहा है तो इसको डार कलर को ले जाए यहां पर और लाइट कलर को ले आई हैं ठीक है ए-पिए इसको भी एकरें मar। कई साज अधर नच नियु एप gidikelet लेव इसका बोड़ा ओल्डार कर वार्ज जाहिए होगा आपको फिस्क और इन शिकनिकर करों से स्टना बंर सब्सक्राइब एपर विच्ट पर देखें कितनी चोड़ी लग रही है तो फिर इसको कंट्रॉल टी करके पोड़ा सा और पतला कर ले आप इसको क्लिक करके अब यह पथिया को दो तरह से बनानिये एक बनानिया आपने वाइट ब्लूम है और एक बनानिये इस तरह तो इसी ही Ctrl J ने ले एक duplicate तो यह दो पट्टियां खाल लगनी है इस तरह से लगनी किस तरह से लगनी है यह आएगी अप हमारी पट्टी यहां पर पकड़के यह आएगी इसके साइड पर इसमें वाइड शेड आगे रखेंगे तो Ctrl T करेंगे रूटेट करेंगे इसको इस तरीके से एंगल निगा लेंगे किस तरह से perfect rotation angle आ रहा है Ctrl T से यह Ctrl T देगी हम यहां पर और इसको इस तरह से रूटेट करेंगे इसको कितना आगे रखना है तो रूटेशन एंगल निगा लें रखना है और इसको यहां से shift के साथ ठीक है इस तरह से रखा जाए गई है और वह शेड तो उसका आगे पीछ हो गया भी करता हूं उसको मैं तो यहां से प्लिक करेंगे इस वाली पट्टी को और यह वाला लेंगे हम इसका इंगल लखाने के चंट्रोल थी तो यहां से पकड़ेंगे तो यह वाली तो सही बन गई है इसका थोड़ा सा इशू है अब इसका इशू कैसे होगा इसके अब इसके अब जाएंगे और इसके अब जो ग्रेडियन हमने अप्लाई किया है और अफिसमें तो ग्रेडियन जो अप्लाई किया है और नाइंटी बेंगे और नाइंटी में 360 डिग्री का इंगल देंगे 360 डिग्री का इंगल वही है इस तरह से ठीक है सेम बाहर आपने बनानी है अब इसमें एक यहां से आ रही है इस तरह से और एक जो है वो आ रही है उपड़ से इस तरह से आ रही है अब उसके बाद क्या करेंगे यहां से ग्रेडियंट पर आएंगे क्लिक करेंगे यहां पर ठीक है तो यह डार्क तू लाइट टू डार्क है तो इसका इंगल रखेंगे तो यहां पर क्लिक करना है तो यहां से लिए पहले हमने यह वाला ग्रेडियंट विश्पें क्या हो रहा है दार्क वू लाइट है तो यह वाला लेडा है तो यह तो यह देखिए यह हमारा डिजाइन इसका क्रिडेट होगा है तो नहीं बना रहे हैं इसके उपर जो है क्लिक करके यहां से क्लिक करेंगे एक इसका हैडल यहां मनाएंगे इसके बाद क्लिक करके शैप पर यहां से अब क्लिक करेंगे तो यहां यहां आपको कि वाय करेंगे इसका बनाना इसका ठीक है अपना नाम लिखके बनाना या स्कूल का नाव इदारे का नाम जो भी रखना इसका यह जीज़ भी टेक्स लिखना इसके उपर हमें अब यह बार्स यह बार्स हम खुद बनाए यह फिर इंटरनेट से कॉपी कर ले पोट उसके साथ की तो वह है तो बनाना तो कोई से फिर फास मसला नहीं है इसको आप ईज़ी बना सकते एंगे बना सकते मुफतरी फ्लाइंस लेके मना सकते हैं और ना टेक्सक्ट का यह ले नहीं इसको कलर कर दें अब इसमें कुछ को मोटी करना कुछ को पतली करना तो जिसको मोटी करना है उनको स्लेट कर या बोल्ड कर दो कि यह कि यह बन भी है इसका सब्सक्राइब अब एक चीज़ आपके लिए छोड़ना हूं यह नीचे वाला डिजाइन तुद बनाने की कोशिश करें ठीक है इस वाले को लिख्या अपने अपने नाम से अपने अपनी फोटो लगा के मुझे सेंड करें कि अच्छ कि अच्छ